बहन Nupur sharma को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति तो हमारे चिड़ियाघर के भालू ने दिलवाई दी थी, लेकिन अब देखने में यह आ रहा है कि भारतीय जो जिहादी हैं, मुजाहिदीन हैं, जो सरतन से जुदा सरतन से जुदा के नारे लगा रहे थे, उनकी अब आवाज़ इतनी ज़ोर ज़ोर से जा रही है कि अब वो अक्रॉस द border हमारी सीमा के सरहद के उस पार भी पहुंच गई है और अब वहां से अंतर्राष्ट्रीय हत्यारे भी आने लगे। अंतर्राष्ट्रीय हत्यारा वो भी खास तौर से जो आपकी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का ट्रेंड हत्यारा Rizwan वो सीमा पार करके चला आया। अब उसको किसने बुलाया ये तो पता किया जा रहा है। हो सकता है उसको भी किसी अजमेर शरीफ से या किसी और शरीफ से, तरह तरह की यहाँ शराफतें हैं, उन शराफतों से या तशरीफ से कहीं से बुलाया गया हो, ये तो हम कह नहीं सकते, उसके ऊपर अभी जांच जारी है। लेकिन अब हम क्या कहें कि ये वही लोग हैं जो तरह जगह ये अपनी मज़ारें बनाकर, यहाँ तक कि आप ये देखिए कि जिन लोगों ने भारत के साथ पूरी पूरी गद्दारी की उन सबकी यहाँ मज़ारें और उस पर हिंदू मत्था टेकने जाता है, चाहे वो शाह वली उल्लाह हो और चाहे वो शाह अब्दुल रहीम हो उनके वालिद, या आपके शेख सरहिंदी हो, इनकी सबकी मज़ारें यहाँ पर। ये सारे के सारे वो हैं जो भारत को पूरी तरह से दारुल इस्लाम बनाना चाहते थे और उसके लिए विदेशियों को यहाँ पर न्योते दिया करते थे और उन विदेशियों के न्योते से कई सारे आक्रांता आए और उन्होंने आके कौन-कौन सी पाशविकता इस देश में नहीं की, कौन-कौन सी बर्बरता इस देश में नहीं की, कितने लूटे, कितने मारे, कितने बलात्कार किए, कितने उन्होंने नरमुंडों के मीनार बनवाए, कौन-कौन सी यहाँ पर नशंसता नहीं की। उन सबकी मज़ारों पर आज भी हमारा हिंदू भाई जो है वो अपनी, मैं क्या कहूँ, अंधश्रद्धा कह लूँ, मूर्खता कह लूँ, कुछ भी कह लूँ, वो आज भी जाके वहां पर शीश नवाता है, मिन्नतें मांगता है, मन्नतें मांगता है। तो भाई ये कोई भी मन्नतें नहीं देख सकते। आपको कल आरिफ अजकिया साहब ने बता दिया था अच्छी तरह से कि ये जितने भी लोग हैं ये मुर्दे हैं और मुर्दों को कोई अधिकार नहीं दिया है, ना रसूल ने ना अल्लाह ने। वो सोलहवीं आयत है उसको, सोलहवीं सूरत है उसको पढ़ ले। सोलहवीं सूरत की बीसवीं, इक्कीसवीं, बयासवीं, बाईसवीं जो आयतें हैं उसमें साफ साफ लिखा है, सूरत अन-नहल इसको बोलते हैं कि ये मुर्दे हैं, ये कुछ नहीं कर सकते। तो अगर इस्लाम के हिसाब से भी देखें तो ये कुछ नहीं कर सकते, और वैसे भी अगर देखें हिंदू हिसाब से तो आप लोग मुशरिकीन हैं, आपके लिए ये कुछ नहीं कर सकते, आपको कोई दुआ नहीं दे सकते, दुआ देंगे तो खुद दोज़ख में जाएंगे। अब हमारा Rizwan भाई जो है वो तहरीक लब्बैक से वहाँ से बिल्कुल पूरी तरह से ट्रेन होके वो और भी काम कर चुका है। पता ये चला है कि उसने जो है लाहौर में महाराजा रंजीत सिंह की जो प्रतिमा थी, महाराजा रंजीत सिंह की प्रतिमा को गिराने वाला भी यही Rizwan था। लेकिन अब आप देखिए कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो कितना उदार है इस तरह के लोगों के प्रति कि उसको कुछ ही दिन में उसको छोड़ दिया। अगर मान लीजिए कोई इस तरह का कृत्य किसी मस्जिद के सामने हो जाता या किसी मज़ार के सामने हो जाता या किसी दरगाह के सामने हो जाता तो उसको 295 बी या 295 सी यानी कि ब्लास्फेमी का चार्ज लगा के उसको या तो आजीवन कारावास दे दिया होता है या उसको संभवतः फांसी की सज़ा दे दी गई होती। यदि किसी हिंदू, किसी गैर मुस्लिम ने ये किसी मज़ार या मस्जिद के सामने किया होता या दरगाह के सामने किया होता। लेकिन इसको देखिए, इसने हिंदू सिखों के आस्था के एक बहुत बड़े प्रतीक, एक बहुत बड़े प्रतिमान महाराजा रंजीत सिंह की मूर्ति को गिराया। वो आज भी सोशल मीडिया पे वो चल रहा है वीडियो कि किस तरह से उसने महाराजा रंजीत सिंह की प्रतिमा को गिराया, और उस प्रतिमा को गिराने वाले को कुछ ही दिनों में एक दिखावा करके और उसको छोड़ दिया गया। और आज वो बहन नूपुर का गला काटने के लिए खंजर लेके border पार करके आ जाता है और अपने साथ वो पूरा हिसाब किताब करके आता है। उसके यहाँ पर स्लीपर सेल हैं, उसके यहाँ पर भारत में उसके कांटेक्ट हैं, उन कांटेक्ट के माध्यम से वो इतना आत्मविश्वासी है, इतना अति आत्मविश्वासी है कि उसे पूरा विश्वास है कि उसे न केवल पनाह मिलेगी, उसको साथ में उसकी आइडेंटिटी भी सीक्रेट रहेगी और वह अपने टारगेट तक पहुंच जाएगा। उसके पास से बहन Nupur Sharma का पूरा पता, बहन Nupur Sharma के सारे कोऑर्डिनेट सब उसके पास से मिले।
तो आप ये देखिए कि जैसे कि हमारे देश के जो जिहादी थे वो पर्याप्त नहीं थे, अब अंतर्राष्ट्रीय जिहाद बहन Nupur sharma के विरुद्ध हो रहा है। मुझे लगता है कि बहन Nupur sharma को अब खुल के जिहाद के विरुद्ध बोलना चाहिए और खुद के जिहाद, जिहाद के विरुद्ध इस प्रकार से बोलना चाहिए जिससे आप जो है आपकी जो जमानत की जो शर्तें हैं उनका भी कोई उल्लंघन ना हो, लेकिन आपको पूरा हक है, आपको पूरा अधिकार है, आपको पूरा राइट है कि आप अपने जीवन की रक्षा करें। उस रक्षा करने के लिए कानून जो है भारत का सेक्शन 97 आईपीसी से लेके और सेक्शन 106 आईपीसी तक आपको पूरा अधिकार देता है कि आप अपने जीवन की रक्षा करने के लिए यदि आपके ऊपर कोई आक्रांता आता है तो आप उसको मार भी सकते हैं, आप उसकी जान भी ले सकते हैं। बहन Nupur sharma ने एक जागृति लाई है, ये कहना पड़ेगा। बहन Nupur sharma के कारण एक जागृति आई है। उस जागृति के कई सुखद परिणाम हैं। उस जागृति का एक अत्यंत सुखद परिणाम यह है कि अब ये जितने भी हिंदू देवी देवताओं को गाली दिया करते थे बिना सोचे समझे, वो अब अपने सारे ट्वीट जो है छुपा रहे हैं, अपना फेसबुक अकाउंट डिलीट कर रहे हैं और यदि कहीं सर तन से जुदा की या इस तरह की कोई भी ट्वीट कर रहे हैं या कोई पोस्ट कर रहे हैं तो गिरफ्तार भी हो रहे हैं। आज से एक महीने, आज से दो महीने पहले तो ऐसा नहीं था, याद कीजिए ये कब हुआ है? ये तो Nupur sharma जी के कांड के बाद ही हुआ है। उसके पहले तो आप देखिए हमारे राजस्थान में क्या होता था। हमारे राजस्थान में मुफ्ती जो था कुछ भी बोल जाता था, कलेक्ट्रेट के सामने, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के दरवाजे के सामने बोल के चला जाता था कि हम आंख निकाल लेंगे, दांत काट लेंगे, दांत तोड़ देंगे, हाथ काट लेंगे, आंख निकाल लेंगे, गला काट देंगे, और उसका कुछ नहीं होता था। लेकिन अब जहां भी सर तन से जुदा का नारा लगता है, राजस्थान में भी आपको बता रहा हूं, सर तन से जुदा का नारा लगा नहीं कि वो बंदा गिरफ्तार हुआ नहीं। तो मैं ये निवेदन करना चाह रहा हूं आप सभी से कि Nupur sharma बहन का हम सबको धन्यवाद देना चाहिए, और ये जुबैर भाई का भी, हाँ, इसमें जुबैर का भी जो है वो बहुत बड़ा योगदान है। हालांकि बेचारा 24 दिन जेल रह आया। हमारे यहाँ सब लोग कह रहे हैं कि अरे भाई देखिए उसको जो है वो फेवर ट्रीटमेंट मिल गया और नूपुर के साथ ऐसा हुआ, नूपुर के साथ ऐसा हुआ, लेकिन देखिए ऐसा नहीं है। नूपुर जी जो है वो सुरक्षित हैं, नूपुर जी को कहीं जेल वेल नहीं जाना पड़ा, ये ध्यान रखें।
तो ये तो है, अरे हिंदू अपनी सरकार बनाएंगे तो कुछ तो उसको सोचना ही पड़ेगा उस सरकार को। आप ये सोच लीजिए कि इस सरकार की चूलें हिल गई होती यदि Nupur Sharma को हाथ लगा दिया होता इसने। इसीलिए कैसे भी करके हमारे सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत ही फालतू बयानबाजी के होते हुए भी उसी बेंच ने Nupur Sharma को फुल रिलीफ, न केवल पूरी रिलीफ दी, पूरी रिलीफ और सारा का सारा न केवल क्लब किए एफआईआर, बल्कि यहां तक किया कि उनको पूरी की पूरी अरेस्ट इत्यादि से प्रोटेक्शन भी दी। अब इसका करने के बाद तो मुझे ये ऐसा लग गया था अब तो ये जुबैर भी छूट जाएगा, 24 दिन जेल में रह के छूटा तो है, लेकिन कहानी अभी बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि अभी जुबैर के भूतकाल की, जुबैर के पास्ट की, जुबैर के माजी की पूरी तहकीकात होनी भी बाकी है दोस्त। तो इसलिए ये मामला इतना आसान नहीं है। ये पुनः हमको नूपुर बहन का आभार करना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।